भारत के राष्ट्रीय ध्वज, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी के झंडे को तो सब लोग पहचानते हैं, लेकिन इनके अलावा भी हमारे देश में सैकड़ों अलग अलग तरह के झंडे देखने को मिलते हैं। इसलिए आज की इस video में हम बात करेंगे धर्म, राजनीति और आम आदमी की जिंदगी से जुड़े अलग अलग प्रकार के झंडों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, भारत में यूज होने वाले धार्मिक झंडे। हिंदू धर्म में यूज होने वाले ज्यादातर झंडे ऑरेंज यानी कि भगवा रंग के होते हैं। मंदिर में विराजमान देवी देवता के अनुसार आप अलग अलग प्रकार के झंडे देख सकते हैं। जैसे दुर्गा माता मंदिर है तो ये झंडा, श्री राम और हनुमान मंदिर है तो ये झंडा, शिवजी भगवान का मंदिर है तो ये झंडा और गणेश भगवान का मंदिर है तो आप कुछ ऐसा झंडा देख सकते हैं। मुस्लिम धर्म के लोग हरे रंग का झंडा यूज करते हैं जिसमें चांद सितारे बने होते हैं। कुछ लोग इसे पाकिस्तान का झंडा भी मान लेते हैं। दरअसल पाकिस्तान के झंडे में मुस्लिम धर्म के झंडे के साथ एक सफेद पट्टी भी बनी होती है। जैन धर्म के झंडे में आप इन पांच रंगों के साथ बीच में स्वास्तिक और पंजा बना हुआ देख सकते हैं। बौद्ध धर्म के झंडे में आप पांच रंग हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रूप में लगे हुए देखोगे। यह है सिख धर्म का झंडा, जिसके बीच में बनी आकृति को खांडा कहते हैं। इसे गौर से देखने पर आपको एक चक्र के साथ दो तलवार दिखेंगी। ईसाई धर्म के झंडे में आपको सफेद और नीले रंग के साथ एक लाल रंग का क्रॉस भी देखने को मिलेगा। ये झंडा रतन टाटा को बहुत प्रिय है क्योंकि ये पारसी धर्म के फॉलोअर्स का झंडा है। नंबर टू, प्रसिद्ध राजनैतिक पार्टियों का झंडा। यह है ममता बनर्जी की ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस पार्टी का झंडा। यह है मायावती की बहुजन समाज पार्टी का झंडा। यह है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का झंडा। भारत के प्रसिद्ध झंडों की बात करें तो ये टॉप टेन में जरूर आएगा। यह है शरद पवार की नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी का झंडा। यह है अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी का झंडा। यह है नीतीश कुमार की जनता दल यूनाइटेड पार्टी का झंडा। यह है लालू प्रसाद की राष्ट्रीय जनता दल पार्टी का झंडा। आंध्र प्रदेश के चंद्रबाबू नायडू की तेलुगु देशम पार्टी का झंडा। हरियाणा के ओम प्रकाश चौटाला की इंडियन नेशनल लोक दल का झंडा। चिराग पासवान की लोक जनशक्ति पार्टी का झंडा। राज ठाकरे की महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना का झंडा। अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी का झंडा। सुखबीर सिंह बादल की शिरोमणि अकाली दल का झंडा। उद्धव ठाकरे की शिवसेना का झंडा। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पार्टी का झंडा तो आप जानते ही हो। नंबर थ्री, भारत की प्रसिद्ध ट्रेड यूनियन के झंडे। Indian national trade union Congress में लगभग चार करोड़ सदस्य है। भारतीय मजदूर संघ में तीन करोड़ से ज्यादा सदस्य हैं। All India trade union Congress में दो करोड़ से ज्यादा मेंबर हैं। हिंद मजदूर सभा में लगभग एक करोड़ मेंबर होंगे। Centre of Indian trade unions में लगभग अस्सी लाख सदस्य हैं। नंबर फोर, भारतीय सेनाओं द्वारा यूज किए जाने वाले झंडे। भारतीय थल सेना का झंडा, भारतीय वायु सेना का झंडा, भारतीय नौसेना का झंडा।
भारतीय तटरक्षक बल का झंडा, असम राइफल्स का झंडा, भारतीय सीमा सुरक्षा बल का झंडा, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स का झंडा, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का झंडा, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप का झंडा, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स का झंडा, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का झंडा। नंबर फाइव, भारत के प्रसिद्ध राजाओं के झंडे 590 ईसा पूर्व से 1600 ईस्वी तक पांड्या डायनेस्टी का झंडा, 300 ईसा पूर्व से बारह ईस्वी तक चोला डायनेस्टी का झंडा, 275 से आठ सौ सत्तानवे ईस्वी तक पल्लव डायनेस्टी का झंडा, 1206 से 1526 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत का झंडा, 1336 से 1646 ईस्वी तक विजयनगर साम्राज्य का झंडा, 1526 से अठारह ईस्वी तक मुगल राजाओं का झंडा, 1674 से 1818 ईस्वी तक मराठा साम्राज्य का झंडा। नंबर सिक्स, भारतीय ध्वज का विकास कैसे हुआ? 1906 कलकत्ता झंडा, 1907 इंडियन नेशनलिस्ट झंडा, 1921 में नेशनल कांग्रेस का झंडा, 1931 से 1947 तक इसे स्वराज झंडा कहते हैं। 1947 में लुई माउंटबेटन द्वारा सुझाया गया झंडा। 22 जुलाई 1947 के बाद से ये हमारा राष्ट्रीय ध्वज है। पर क्या आप जानते हो पश्चिम अफ्रीका के नाइजर देश का झंडा और आयरलैंड देश का झंडा भारत से बहुत मिलता जुलता है? नंबर सेवन, ये है कुछ और विविध प्रकार के झंडे। सफेद झंडे को शांति का प्रतीक माना जाता है। ये charitable organisation Red Cross Society का झंडा है। भारत में रेलगाड़ी रोकने के लिए लाल झंडा और रेलगाड़ी को चलाने के लिए हरे झंडे का प्रयोग किया जाता है। 2019 तक जम्मू कश्मीर के लोग अपना अलग झंडा यूज करते थे। National Student Union of India का झंडा, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का झंडा, नेशनल कैडेट कॉर्प्स का झंडा, भारतीय स्काउट एंड गाइड का झंडा, उत्तर प्रदेश पुलिस का झंडा, रक्षा मंत्रालय का झंडा, ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला झंडा। और दोस्तों, उड़ीसा के पुरी जगन्नाथ मंदिर के शिखर पे लगा ये झंडा हमेशा हवा की विपरीत दिशा में लहराता है। ऐसा क्यों है, इसका अभी तक वैज्ञानिक भी पता नहीं लगा सके। चैनल विजिट करके एक बार कुछ video जरूर देखना।